अगर आपको diabetes है तो हो सकता है कि आपको मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी हो। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि मैग्नीशियम का क्या इंपॉर्टेंस है और किस खाने में मैग्नीशियम मिलता है। तो आज मैं आप लोग को नौ ऐसे लो कार्ब magnesium foods के बारे में बताऊंगा जिसको आप अपने डाइट में शामिल करेंगे तो आपको मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी नहीं होगी, क्योंकि मैग्नीशियम का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। तो बने रहिए मेरे साथ और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, तो आपको पता चलेगा कि मैग्नीशियम का क्या इंपॉर्टेंस है और किस किस खाने में आपको मैग्नीशियम मिलता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल में आपको इस तरह के वीडियोस मिलते रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अनुपम घोष है, मैं एक diabetes coach हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो आज हम बात कर रहे हैं मैग्नीशियम के बारे में। अगर आपको diabetes है तो हो सकता है कि आपको मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी हो और ज़्यादातर diabetes के मरीज़ को मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी होती है, क्योंकि मैग्नीशियम जिस जिस खाने में मिलता है उसमें कार्बोहाइड्रेट भी बहुत ज़्यादा होता है। तो इसलिए हम लोग कई बार आप लोग को मना करते हैं कि वो चीज़ ना खाएं, क्योंकि अगर आप वो सारे चीज़ खाएंगे तो आपका शुगर लेवल बढ़ेगा और जिसकी वजह से आपको मैग्नीशियम भी उतना नहीं मिलता है। लेकिन आज के वीडियो में मैं आप लोग को नौ ऐसे लो कार्ब फूड के बारे में बताऊंगा जिसको diabetes के मरीज़ आसानी से खा सकते हैं और उनको खा के अपना मैग्नीशियम का रिक्वायरमेंट भी पूरा कर सकते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि मैग्नीशियम का क्या इंपॉर्टेंस है या मैग्नीशियम का क्या रोल है। तो दोस्तों, मैग्नीशियम का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है। मैग्नीशियम आपके मसल को नॉर्मल मेंटेन करने में मदद करता है, नर्व फंक्शन को ठीक रखने में मदद करता है, आपके ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने में मदद करता है, आपके ब्लड शुगर को रेगुलेट करने में मदद करता है, अगर आपको डिप्रेशन है, एंजाइटी है, उसको कम करने में मदद करता है, साथ ही साथ आपके हार्ट के रिदम को नॉर्मल करने में मदद करता है। बोन्स के लिए मैग्नीशियम बहुत इंपॉर्टेंट है। बॉडी में ऐसे तीन सौ से ज़्यादा बायोकेमिकल एक्शंस होते हैं जिसके लिए मैग्नीशियम की ज़रूरत पड़ती है। तो आप सोचिए कि अगर आपके शरीर में मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी होगी या मैग्नीशियम नहीं होगा तो ये सारे फंक्शंस नहीं होंगे। और साथ ही साथ मैग्नीशियम आपके बॉडी में एनर्जी जनरेट करने के लिए मदद करता है, एटीपी जनरेट करने के लिए मदद करता है। तो मैग्नीशियम का होना बहुत ज़रूरी है और अगर आपके शरीर में मैग्नीशियम नहीं होगा तो ये सारे फंक्शन नहीं होंगे, आपके इम्यून सिस्टम कमज़ोर होगा। तो इसीलिए मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में खाना बहुत ज़रूरी है और मैग्नीशियम आपके शरीर में नहीं बनता है तो इसीलिए आपको बाहर से मैग्नीशियम लेना पड़ेगा, आपको खाने से ही लेना पड़ेगा। लेकिन ज़्यादातर खाने में जहाँ पे मैग्नीशियम उपलब्ध होता है उसमें कार्बोहाइड्रेट भी बहुत ज़्यादा होता है, तो इसलिए diabetes के मरीज़ वो सारे खाना नहीं खाते हैं या नहीं खा सकते, जिसकी वजह से उनको मैग्नीशियम की कमी रहती है। तो आज मैं आप लोग को नौ ऐसे फूड आइटम के बारे में बताऊंगा जो diabetes के मरीज़ ले सकते हैं और जिसको लेना चाहिए। उसके पहले जान लेते हैं कि अगर आप मैग्नीशियम नहीं लेते हैं तो क्या-क्या आपको सिम्टम्स हो सकते हैं। तो अगर आपके शरीर में मैग्नीशियम की कमी है तो आपको बहुत सारे सिम्टम्स हो सकते हैं, जैसे कि मसल स्पाज्म्स या फिर हार्ट पल्पिटेशन या फिर लो ब्लड प्रेशर या फिर स्लीप डिसऑर्डर्स या फिर मसल क्रैम्प्स या anxiety, headache, nausea, vomiting, constipation, ये सारे चीज़ आपको हो सकते हैं। इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो सकता है क्योंकि इम्यूनिटी आपकी काफ़ी कमज़ोर हो जाएगी और आपका ब्लड शुगर भी हमेशा हाई रहेगा। तो अगर आपको ब्लड शुगर को, अ, मेंटेन करके रखना है तो आपका प्रॉपर मसल फंक्शनिंग होना बहुत ज़रूरी है और मसल का फंक्शनिंग प्रॉपर तरीके से तभी हो सकता है जब शरीर में अच्छा खासा मैग्नीशियम होगा, मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी नहीं होगी। और बहुत बार हम क्या करते हैं कि हम अ, मैग्नीशियम का ब्लड टेस्ट करा लेते हैं, तो लेकिन ब्लड में आपका मैग्नीशियम लेवल हो सकता है कि सही हो, लेकिन मैग्नीशियम स्टोर्ड नहीं हो पाता है। तो इसलिए मैग्नीशियम को स्टोर्ड रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया आपके ब्लड में मैग्नीशियम लेवल तो सही होगा, लेकिन आपके सेल्स में, आपके मसल्स में मैग्नीशियम की जो स्टोरेज है वो काफ़ी हद तक कम रहता है, जिसकी वजह से ये सारे सिम्टम्स होते हैं। तो इसीलिए आपको ये सारे नौ फूड आइटम आपके डाइट में शामिल करना ज़रूरी है, जिससे आपको ठीक-ठाक मैग्नीशियम मिल जाएगा। और अगर हम डेली रिक्वायरमेंट की बात करें तो डेली रिक्वायरमेंट आप समझ लीजिए 400 मिलीग्राम के आसपास चाहिए। पुरुष को थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए, महिलाओं को थोड़ा कम चाहिए। तो अगर मैं पुरुष की बात करूं तो फिर पुरुषों को कम से कम 400 से 420 मिलीग्राम के आसपास डेली मैग्नीशियम चाहिए और महिलाओं की बात करें तो 300 से 310 मिलीग्राम के आसपास उनको चाहिए होता है। और इतना मैग्नीशियम आप खाने से ही ले सकते हैं। आज मैं आप लोग को 9 ऐसे आइटम के बारे में बताऊंगा जिसको आप लेंगे तो आपकी डेली रिक्वायरमेंट मैग्नीशियम का पूरा हो जाएगा। तो सबसे पहला है आलमंड्स यानी कि बादाम। अगर आप 28 ग्राम बादाम लेते हैं या एक आउंस जिसको हम बोलते हैं, एक आउंस यानी कि 28 ग्राम के आसपास अगर, अगर आप बादाम लेते हैं तो उसमें आपको 80 मिलीग्राम मैग्नीशियम मिल जाएगा, जो कि आपका 20% डेली वैल्यू का है। तो इसीलिए आलमंड्स ज़रूर खाइए। आलमंड्स में और भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं तो उसमें भी आपको मदद करेगा, लेकिन आपको मैग्नीशियम भी मिलेगा, तो इसीलिए अपने डाइट में आलमंड्स ज़रूर खाइए। अगला है स्पिनच। स्पिनच या फिर पालक। तो पालक में भी भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम होता है और अगर आप चार आउंस पालक का लेते हैं, चार आउंस यानी कि 110-120 ग्राम के आसपास अगर आप पालक खाते हैं उसमें आपको 78 मिलीग्राम मैग्नीशियम मिल जाएगा। और पालक का और भी बहुत सारा बेनिफिट्स है, तो इसलिए पालक अपने डाइट में ज़रूर शामिल करिए। उसके बाद है पंपकिन सीड। पंपकिन सीड को हम कद्दू बोलते हैं। कद्दू का जो बीज है उसमें भी अच्छा खासा मैग्नीशियम होता है। और अगर मैं एक आउंस की बात करूँ या 28 ग्राम पंपकिन सीड की बात करूँ तो उसमें 74 ग्राम आपको मैग्नीशियम मिल जाएगा। पंपकिन सीड में आपको हेल्दी फैट भी मिल जाते हैं, तो इसलिए पंपकिन सीड को ज़रूर अपने डाइट में शामिल करिए। इसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत ही कम होता है तो आपके शुगर लेवल को भी नहीं बढ़ाएगा। अगला है कैशूज़ या फिर काजू। काजू में भी अच्छा खासा मैग्नीशियम होता है। काजू में अच्छा खासा फैट होता है, हेल्दी फैट होता है, लेकिन काजू में थोड़ा सा कार्बोहाइड्रेट कंटेंट ज़्यादा होता है कंपेयर टू दूसरे नट, लेकिन इतना ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट नहीं होता है कि आपके शुगर लेवल को बढ़ा देगा। तो इसलिए काजू आप लोग ज़रूर खाइए। और एक आउंस यानी कि 28 ग्राम काजू में आपको आपको चौहत्तर मिलीग्राम मैग्नीशियम मिल जाएगा। तो काजू में भी अच्छा खासा मैग्नीशियम है और अगर आप ये सारे फूड खाएंगे तो आपका जो मैग्नीशियम का रिक्वायरमेंट है डेली का, वो आप आराम से मीट कर सकते हैं। अगला है डार्क चॉकलेट। डार्क चॉकलेट में भी अच्छा खासा मैग्नीशियम होता है और ध्यान रखना है कि डार्क चॉकलेट अनस्वीटेंड हो, उसमें दूसरा आर्टिफिशियल स्वीटनर वगैरह ना हो और कम से कम उसमें 60 से 70 प्रतिशत कोको हो तो ही उसमें आपको मैग्नीशियम मिलेगा, क्योंकि कोको पाउडर में अच्छा खासा मैग्नीशियम होता है। और डार्क चॉकलेट में जहाँ पे 70-60 परसेंट के आसपास आपका कोको है तो उसमें आपको भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम मिल जाएगा। और अगर मैं एक आउंस या 28 ग्राम की बात करूं तो 28 ग्राम में आपको 50 मिलीग्राम के आसपास आपको मैग्नीशियम मिल जाएगा। तो इसलिए डार्क चॉकलेट आप खा सकते हैं। अगर आपको चॉकलेट का शौकीन है तो डार्क चॉकलेट आपके लिए बहुत ही बेहतरीन रहेगा, क्योंकि उसमें आपको मैग्नीशियम भी मिल जाएंगे। अगला है पीनट बटर। पीनट बटर का बहुत सारा बेनिफिट है। मैंने बहुत सारे वीडियोस में आप लोग को बताया कि पीनट बटर ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि पीनट बटर में आपको हेल्दी फैट मिलता है, आपको प्रोटीन मिल जाते हैं, आपको कार्बोहाइड्रेट भी मिलता है, लेकिन उतना ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट नहीं होता है। तो इसलिए diabetes के मरीज़ पीनट बटर ज़रूर खाएं, इससे आपका शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। लेकिन पीनट बटर में आपको मैग्नीशियम भी मिलेंगे। अगर आप दो चम्मच पीनट बटर लेते हैं तो उसमें आपको 49 मिलीग्राम मैग्नीशियम भी मिलेगा। अगला है फ्लैक्स सीड। फ्लैक्स सीड में भी आपको ठीक ठाक मैग्नीशियम मिल जाता है, इनफैक्ट बहुत अच्छा खासा मिल जाता है। अगर मैं एक चम्मच फ्लैक्स सीड की बात करूं जिसका वजन सात ग्राम के आसपास होगा तो उसमें आपको 27 मिलीग्राम के आसपास आपको मैग्नीशियम मिल जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि फ्लैक्स सीड में कितना अच्छा मैग्नीशियम होता है। अगर आप पूरा दिन में तीन या चार चम्मच फ्लैक्ससीड ले लेते हैं तो आपको बहुत मात्रा में मैग्नीशियम मिल जाएगा और साथ ही साथ उसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत कम होता है तो आपका शुगर लेवल को नहीं बढ़ाएगा। हेल्दी फैट होता है, उसमें फाइबर होता है, उसमें फास्फोरस, उसमें मैंगनीज़, उसमें कॉपर जो आपके शरीर के लिए है, ये सारे मिनरल्स भी आपको मिल जाएंगे। तो इसलिए फ्लैक्स सीड ज़रूर खाइए। और फ्लैक्स सीड उतना महंगा नहीं है, बहुत ही सस्ता है, तो कोई भी उसको अफोर्ड कर सकता है। और फ्लैक्स सीड में आपको हेल्दी फैट भी मिलेंगे और साथ ही साथ मैग्नीशियम भी मिलेगा, तो इसीलिए फ्लैक्स सीड ज़रूर खाइए। अगला है स्विस चार्ड। स्विस चार्ड क्या होता है? स्विस चार्ड होता है जो आपके बीट रूट है उसका जो पत्ता है वो, उसको हम स्विस चार्ड बोलते हैं। तो बीट रूट के पत्ते ज़रूर खाइए, ये एक ग्रीन लीफी वेजिटेबल है। इसको ज़्यादातर लोग फेंक देते हैं, लेकिन इसमें भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम होता है। अगर मैं 100 ग्राम बीट रूट के पत्ते की बात करूं तो उसमें आपको इक्यासी मिलीग्राम मैग्नीशियम मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छा सोर्स है मैग्नीशियम का। साथ ही साथ इसमें आपको विटामिन सी, विटामिन के भी मिल जाते हैं, फाइबर भरपूर मात्रा में मिल जाता है, एंटीऑक्सीडेंट मिलता है। तो इसीलिए स्विस चार्ड या फिर, अ, बीट रूट के पत्ते को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करिए, तो आपको मैग्नीशियम की कमी बिल्कुल नहीं होगी। और अगला फूड आइटम है टोफू। तो टोफू भी अपने डाइट में ज़रूर शामिल करिए। अगर आप 100 ग्राम टोफू खाते हैं तो 100 ग्राम टोफू में आपको 53 मिलीग्राम आपको मैग्नीशियम मिल जाएंगे। तो टोफू एक अच्छा सोर्स है मैग्नीशियम का। साथ ही साथ टोफू में आपको प्रोटीन भी मिल जाते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा सोर्स है, खास करके जो वेजिटेरियन है तो वेजिटेरियन लोगों के लिए टोफू एक प्रोटीन सोर्स भी है और साथ ही साथ मैग्नीशियम भी आपको मिल जाएंगे। तो इसलिए टोफू ज़रूर खाइए। और टोफू उतना महंगा नहीं है, इनफैक्ट पनीर से भी सस्ता है टोफू। तो बहुत लोग मेरे से पूछते हैं कि कुछ सस्ता आइटम बताइए, सस्ता आइटम बताइए, तो आप टोफू ज़रूर खाइए। टोफू से आपको प्रोटीन भी मिलेगा और साथ ही साथ आपको मैग्नीशियम भी मिल जाएंगे। तो ये था 9 ऐसे फूड आइटम जिसका कार्बोहाइड्रेट कंटेंट भी कम है और जिसमें भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम है। लेकिन ये सारे चीज़ कई बार हर जगह पे उपलब्ध नहीं होता है, कुछ लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो उस कंडीशन में किसी-किसी को सप्लीमेंट की ज़रूरत पड़ सकती है। तो अगर आपको ये सारे फूड आइटम नहीं मिलते हैं आपकी जगह पे या फिर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो उस कंडीशन में आप सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। हेल्दी हे का एक सप्लीमेंट आता है जिसमें मैग्नीशियम साइट्रेट है, तो वो सप्लीमेंट आप ले सकते हैं। इसमें आपको तकरीबन 150 मिलीग्राम के आसपास मैग्नीशियम मिल जाएगा, तो ये सप्लीमेंट आप ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना है कि अगर आप सप्लीमेंट ले रहे हैं तो हमेशा डॉक्टर से कंसल्ट करके ले, क्योंकि अगर आप इस सप्लीमेंट को लेंगे और कुछ और दवाई वगैरह ले रहे हैं तो कई बार इंटरेक्शंस हो सकते हैं और आपको कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकता है। तो सप्लीमेंट मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि डॉक्टर से कंसल्ट करके ही ले, तभी आपको लेना चाहिए। आ, और अगर आपको कोई सिम्टम है जैसे कि मसल पेन हो रहा है, वीकनेस हो रहा है, वॉमिटिंग हो रहा है, कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, इस तरह के कोई सिम्टम है तो उस कंडीशन में भी आप मैग्नीशियम ले सकते हैं, सप्लीमेंट ले सकते हैं, लेकिन डॉक्टर से कंसल्ट करके ले। और अगर आप ये सप्लीमेंट लेना चाहते हैं, चेक करना चाहते हैं, तो इसका डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, अमेज़न में आप चेक कर सकते हैं, वहाँ से आप ख़रीद भी सकते हैं, लेकिन प्लीज़ डॉक्टर से कंसल्ट करके ही ले। और अगर आपको सिम्टम है तभी इसको ले। पहले कोशिश करिए कि जितने भी फूड आइटम मैंने आपको बताया वहाँ से सारे चीज़ लेने की कोशिश करिए। अगर वो सारे चीज़ आपको उपलब्ध नहीं है तो उस कंडीशन में आप मैग्नीशियम का सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा जानकारी मिला होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि magnesium deficiency की वजह से ही बहुत सारे लोग अपना diabetes रिवर्स नहीं कर पाते हैं। बहुत लोगों को कमज़ोरी होता है या फिर मसल एक होता है, कंस्टिपेशन होता है, तो ये सारे बीमारी, डिप्रेशन होता है, एंजाइटी होता है, तो क्योंकि मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी की वजह से ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं और वो सारे प्रॉब्लम्स की वजह से ही आप अपना diabetes रिवर्स नहीं कर पाते हैं। तो मैक्सिमम लोगों को मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी होती है, तो इसीलिए ऐसे खाने को अपने डाइट में इस्तेमाल करना चाहिए जिसमें भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम हो। और आज आप लोगों ने सीख लिया है कि नौ ऐसे फूड आइटम जिसमें भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम होता है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि बाकी लोगों को भी फ़ायदा हो सके। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।